Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, यह न्यू प्रैक्टिस सेट का सोलहवां प्रैक्टिस सेट है। मैं UPTGTPGT, UPLTGREAD, Madhya Pradesh वर्ग टू एंड BPSC tre4 सभी के लिए जितने भी Physical Education competition exam है सभी के लिए प्रैक्टिस सेट डेली बेसिस से मैं करा रही हूँ। एंड दोस्तों, जैसा कि डेली प्रैक्टिस करने से आपका अभ्यास बना रहेगा और परीक्षा में कोई आपको तकलीफ नहीं होगी। और दोस्तों, वैकेंसी जब भी आए आपका एक सीट होना चाहिए, आप इंतजार मत कीजिए। डेली बेसिस पे जैसे सब काम पर आप ध्यान दे रहे हैं तो इस पर भी तीन चार घंटा जरूर ध्यान दीजिए, जितना भी समय मिले जरूर पढ़िए। तो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों, किसी ने कमेंट किया था कि मेरा EMRS का जो एग्ज़ाम है क्वालिफाई हो गया है, आपका वीडियो मैं देखा था पूरा, आपसे, अ, वीडियो से बहुत सारे क्वेश्चंस आए थे, तो मैं अपने आप को बहुत भाग्यशाली समझी कि मेरे कार्य से किसी को तो सफलता मिली और भगवान उनको हमेशा आगे इसी तरह बढ़ाते रहें। तो चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है, बॉल एंड सॉकेट जोड़ के चारों ओर मूवमेंट होती है, movement around the ball and socket joint. जैसा कि आप जानते हैं ball and socket joint hip और शोल्डर ज्वाइंट होता है, जो मल्टी एक्सियल ज्वाइंट कहा जाता है, और इसमें flexion, extension, rotation, circumduction, hyper extension, ये सभी प्रकार की गतियां होती हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, स्प्रेन में इनमें से कौन प्रभावित होता है? Which of the following is affected in a sprain. जैसा कि दोस्तों आप सब जानते हैं, जो स्प्रेन होता है वो लिगामेंट के अत्यधिक खींचने या चोट लगने पर होता है, ठीक है। यानी किसी अस्थि संधि जो लिगामेंट होती है अपनी क्षमता से अधिक खिंच जाती है, तो इस प्रकार की खिंचाव से उत्पन्न क्षति को, दर्द को हम मोच यानी स्प्रेन कहते हैं। मोच में सर्वाधिक प्रभावित हमारी स्नायु अस्थि यानी कि लिगामेंट होता है और अस्थि संधि यानी ज्वाइंट होते हैं। तो जो लिगामेंट होता है ये दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ता है, तो यानी कि यहाँ पे कौन प्रभावित हो रहा है, लिगामेंट और जोड़, यानी कि वन और फोर। वन और फोर कहाँ दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, इनमें से किसे कौशल सीखने की ऋण समझा जाता है? Which of the following is considered the backbone of skill learning. दोस्तों कौशल स्किल सीखने की जहाँ पे बात आएगी हमेशा याद रखने का प्रैक्टिस ही मेन होगा। किसी भी चीज़ को सीखने की जो ऋण समझा जाता है वो प्रैक्टिस, क्योंकि कहा भी गया है practice makes a man perfect, यानी प्रैक्टिस ही इंसान को परफेक्ट बनाती है। और संस्कृत में भी कहा गया है करत करत अभ्यास थे जड़मत हो सुजान, तो प्रैक्टिस से ही किसी कौशल को सीखने का ऋण समझा जाता है।
क्वेश्चन नंबर फोर है, मांसपेशियों के उस प्रकार को बताएं जो शरीर के गति करते समय सिकुड़ती है। Name of the type of muscles that contract when the body move moves. दोस्तों, जब मांसपेशी गति कर रही होती है, कॉन्ट्रैक्ट कर रही होती है, यानी कार्य कर रही होती है, उस समय जो गति करने में मुख्य भूमिका अदा करती है उसे हम कहते हैं प्राइम मूवर या एगोनिस्ट मसल्स। ठीक है, क्या कहते हैं? प्राइम मूवर या एगोनिस्ट। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी एगोनिस्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो गति करने में जो मुख्य भूमिका अदा करती है उसको एगोनिस्ट कहते हैं, और उसके विपरीत जो भूमिका अदा करती है, प्रतिस्पर्धी होती है, उसको हम कहते हैं एंटागोनिस्ट। जैसे हम बाह को मोड़ रहे हैं, एल्बो फ्लेक्शन कर रहे हैं, तो उसको फ्लेक्शन मोड़ने में मुख्य भूमिका अदा कर रही है हमारा बाइसेप्स मसल्स। तो मुख्य भूमिका जो अदा करती है उसे हम कहते हैं एगोनिस्ट। उसके विपरीत भूमिका कौन अदा कर रही है? ट्राइसेप्स मसल्स। तो यहाँ पे ट्राइसेप्स मसल्स आपका एंटागोनिस्ट हो गया। इसी के विपरीत जब हम अपने हाथ को फैलाएंगे, एक्सटेंशन करेंगे, तो हाथ को फैलाने में मुख्य भूमिका अदा कर रही है हमारा ट्राइसेप्स मसल्स। तो यहाँ पे ट्राइसेप्स मसल्स आपका एगोनिस्ट हो जाएगा और उसके विपरीत भूमिका अदा कर रही है हमारा बाइसेप्स मसल्स। तो यहाँ पे बाइसेप्स मसल्स एंटागोनिस्ट हो जाएगा। I hope कि आपको समझ में आया होगा दोस्तों। यहाँ पे आपका न्यूट्रलाइजर्स किसे कहते हैं, यानी कि गति के दौरान पेशी जो है अन्य कोई गलत गति नहीं करती। एग्जाम्पल के लिए एल्बो फ्लेक्शन के दौरान सुपाइनेशन नहीं होता क्योंकि पेशी अनावश्यक गति नहीं करती। और यहाँ एंटागोनिस्ट मैंने बता ही दिया। स्टेबलाइजर क्या होता है? स्टेबलाइजर यानी कि स्टेबल रहना, चिपके रहना, यानी संकुचन के दौरान पेशी के मध्य क्षेत्र पर बल पर लगता है और वह दोनों सिरों पर बराबर बल के साथ मध्य की तरफ खींचती है। यहाँ पर पेशी दोनों सिरों पर हड्डी से चिपकी होती है जो पेशी को बल लगाने में सहायक होती है। पेशी के दोनों सिरों के हड्डी से चिपके होने के कारण वह सही और स्थायी प्रभावी गति कर लेती है। एक होता है फिक्सेसर। फिक्सेसर में क्या होता है कि पेशी के ऐसे कार्य से है जिसमें पेशी का एक सिरा शरीर के किसी एक अंग से जुड़ा होता है और गति इसी पेशी के माध्यम से किसी दूसरे अंग में हो रही होती है। फिक्सेसर पेशी को सबसे सामान्य क्रिया होती है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, शारीरिक दक्षता क्षमता है। Physical fitness is ability to. तो दोस्तों, जैसा कि फिजिकल फिटनेस की परिभाषा है, डेफिनेशन है कि daily routine work without any fatigue, यानी डेली के कार्य को बिना थकावट के संपन्न करना और आपातकाल के लिए अतिरिक्त ऊर्जा भी बचा रहना, उसे हम कहते हैं फिजिकल फिटनेस। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? परफॉर्म डेली टास्क, यानी दैनिक कार्य करने की क्षमता।
यानी कि समानतः शारीरिक दक्षता, व्यायाम, सही आहार और पर्याप्त आराम द्वारा हासिल होती है। निक्सन ने परिभाषा दिया हुआ है कि शारीरिक शिक्षा व्यक्ति की अवयव क्षमता से संबंध है, जिसमें हम अपने रोजाना के सामान्य कार्य बिना थके संपन्न करते हैं और अचानक आने वाली किसी आपात स्थिति से निपटने के लिए पर्याप्त बल और ऊर्जा सुरक्षित रखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है दोस्तों कि निम्न में से किस खेल में विजेता को भारत केसरी की उपाधि दी जाती है? In which of the following sports the winner is given the title of Bharat Kesari? तो दोस्तों भारत केसरी की उपाधि दिया जाता है कुश्ती खेल में। किस खेल में दिया जाता है? कुश्ती में, रेसलिंग में। क्वेश्चन नंबर सेवन है, इनमें से किसे किसी भी प्रबंधन का मुख्य बिंदु कहते हैं? Which of the following is considered the key point any management? तो दोस्तों मैनेजमेंट यानी कि प्रबंधन का की पॉइंट है सभी में आपसी सहयोग और विश्वास, mutual cooperation and trust among all. सभी में आपसी सहयोग और विश्वास ही किसी भी प्रबंधन का की पॉइंट है। क्वेश्चन नंबर एट है कि भारत सरकार द्वारा ग्रामीण खेल विकास कार्यक्रम की वास्तविक शुरुआत कब हुई? When did the actual launch of rural sports development programme by government of India take place? तो दोस्तों भारत सरकार द्वारा विकास कार्यक्रम की शुरुआत, ग्रामीण खेल विकास कार्यक्रम की शुरुआत वास्तविक रूप से उन्नीस सौ सत्तर इकहत्तर से हुआ, जब सरकार द्वारा खेल प्रतिभा खोज छात्रवृत्ति योजना की शुरुआत की गई। इस योजना के तहत युवा एवं प्रतिभावान छात्र छात्राओं को जो माध्यमिक स्तर पर अध्ययनरत हों, खेलों के प्रशिक्षण हेतु विशिष्ट सुविधाएं प्रदान की गई। क्वेश्चन नंबर नाइन है, स्वास्थ्यता के पांच घटक हैं, शारीरिक स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य एंड आध्यात्मिक स्वास्थ्य, सामाजिक स्वास्थ्य और स्वस्थ वातावरण। यानी कि स्वास्थ्य के पांच घटक कौन हैं? Physical, mental, spiritual, social and health environment. याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर दस है, अभिकथन से रिलेटेड है दोस्तों कि अभिकथन ए है कि मुड़ने के दौरान टखने पर सूजन आने पर चोटिल भाग को ऊपर उठाने से सूजन पर नियंत्रण पाया जाता है। बात सही है, जैसे कि हम प्राथमिक उपचार में आर आई सी ई पद्धति का प्रयोग करते हैं। आर से मतलब रेस्ट, आई से मतलब बर्फ का प्रयोग करना, सी से मतलब कंप्रेशन यानी दबाव डालना, ई से मतलब एलिवेशन यानी कि हृदय की ऊंचाई से ऊपर उठाना, जिससे जो उसका रक्त प्रवाह हो सके, चोट के स्थान पर हो सके, जिससे वहाँ पे दर्द और, अ, सूजन जो है कम हो सके। तो, अ, मोड़ने के दौरान टखने पर सूजन आने पर चोटिल भाग को ऊपर उठाने से सूजन पर नियंत्रण पाया जा सकता है। इसका तर्क आर है कि चोटिल भाग को हृदय के स्तर से ऊपर उठाने पर रक्त एवं तरल पदार्थ का निकास रक्त द्वारा चोटिल भाग से किया जा सकता है। तो यहाँ पे दोनों राइट हैं, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए सही है एवं आर ए का सही स्पष्टीकरण भी है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निरीक्षण समझा जाता है, supervision is considered to be. तो निरीक्षण को किसको समझा जाता है? निरीक्षण का जो है ऑब्जर्वेशन जो है सक्षम अवलोकन करने के लिए सुपरविजन जो है सक्षम अवलोकन करने की अनुभूति होती है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट हो जाएगा, it is the feeling of able observation. Question number twelve है कि जंपिंग जैक में हाथ को बगल में उठाना उदाहरण है। Raising the arm to the side in jumping jack in is an example. तो दोस्तों जैसा कि ये व्यक्ति है, ये जो है ये जंपिंग जैक में हाथ को बगल में उठाना, ये क्या है? ये है आपका एबडक्शन। क्या है? एबडक्शन। इसको हम ऐसे कर देंगे तो ये हो जाएगा हमारा शरीर की तरफ लाना एडक्शन और बगल में उठाना एबडक्शन, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, बच्चों की शारीरिक वृद्धि बहुत तेज होती है। Children have very fast physical growth कब होती है दोस्तों? शुरुआत की जो तीन वर्ष की आयु होता है वो बहुत तेज़ी से वृद्धि विकास होता है, ठीक है, क्योंकि आयु इस आयु तक बहुत तेज़ी से वृद्धि विकास होता है। इस उम्र में बच्चों की शारीरिक विकास एवं वृद्धि कोशिका विभाजन एवं ऊतकीय वृद्धि के कारण सर्वाधिक होता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि जॉर्ज विलियम ने किस वर्ष वाई एम सी ए की स्थापना की थी? In which year did George William founded Y M C A? तो दोस्तों वाई एम सी ए की स्थापना 6 जून 1844 ईस्वी में इंग्लैंड लंदन में 1844 ईस्वी में जॉर्ज विलियम ने किया था। तो यहाँ पे 1844 आपका राइट आंसर हो जाएगा। और उसके बाद अठारह सौ तिरासी में स्प्रिंगफील्ड कॉलेज में अमेरिका में स्थापना हुआ। उसके बाद अमेरिका से आए विशेषज्ञ हैरी क्रोबक एस सी बक ने 1920 में भारत में चेन्नई मद्रास में Y M C A college of physical education की स्थापना की, जो भारत में शारीरिक शिक्षा का प्रथम महाविद्यालय बना। याद रखिएगा। और भारत में शारीरिक शिक्षा का राष्ट्रीय महाविद्यालय कौन है सबसे पहला? तो Lakshmibai college of physical education.
क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, उपलब्धि प्रेरणा किससे संबंधित है? Achievement movement motivation is related to. तो दोस्तों उपलब्धि प्रेरणा जो होती है वह व्यक्ति की आवश्यकता के अनुसार संबंधित होती है, according to the need of the individual. अर्थात सभी व्यक्तियों में उपलब्धि की अभिप्रेरणा समान स्तर की नहीं होती। इस प्रेरणा के स्तर में भी वैयक्तिक भिन्नता होती है। सही बात है, सबकी मोटिवेशन, सभी की अभिप्रेरणा एक जैसी नहीं होती, सबकी आवश्यकता के अनुसार होती है। उपलब्धि अभिप्रेरणा के विकास में जन्म, क्रम, लिंग भेद, परिवार में लड़के लड़कियों की संख्या, वितरण, प्रतिरूप आदि का स्थान महत्वपूर्ण होता है। अर्जित या समाज जनित अभिप्रेरकों के अंतर्गत आने वाले अभिप्रेरकों में उपलब्धि अभिप्रेरणा का महत्वपूर्ण स्थान होता है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, हीमोग्लोबिन का मुख्य कार्य है, the main functions of haemoglobin. तो दोस्तों आप सबको पता है हीमोग्लोबिन क्या करता है, हीम प्लस ग्लोबिन यानी हीम आयरन ग्लोबिन प्रोटीन से मिलकर बना होता है, जिसके कारण रक्त का रंग लाल होता है। हीमोग्लोबिन जो है ऑक्सीजन को आकर्षित करता है, अपने साथ ले जाता है और इसको कोशिकाओं तक पहुंचाता है। जहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया में कोशिकीय श्वसन के द्वारा, वायवीय श्वसन के द्वारा, एरोबिक श्वसन के द्वारा एटीपी का निर्माण, ऊर्जा का निर्माण करता है, जो हम कार्य के दौरान उपयोग करते हैं। जैसे कि दोस्तों जो गैसों का ट्रांसमिशन, ट्रांसपोर्ट होता है, तो ऑक्सीजन का जो परिवहन होता है वो फेफड़ों की जो एल्वियोलाई से ऑक्सीजन रक्त वाहिनियों में पहुंचकर हीमोग्लोबिन से क्रिया करके ऑक्सी हीमोग्लोबिन का निर्माण करती है। ऑक्सी हीमोग्लोबिन कोशिकाओं तक पहुंचकर हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन से अलग हो जाता है तथा ऑक्सीजन कोशिकाओं में पहुंच जाता है। एक ग्राम हीमोग्लोबिन, जैसे कि आप जानते हैं, प्रति सौ एम एल रक्त में पंद्रह ग्राम हीमोग्लोबिन होता है और एक ग्राम हीमोग्लोबिन जो है one point three four M L oxygen को अपने साथ लेकर जाता है। इस प्रकार सौ एम एल रक्त बीस एम एल ऑक्सीजन को अपने साथ लेकर जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, निम्नलिखित शरीर क्रिया कारकों में सब किससे खेल की क्षमता बहुत हद तक आधारित होती है? Sports ability depends largely on on which of the following physiological factors. दोस्तों जो आपकी शरीर क्रिया कारकों में जो खेल की क्षमता जो है बहुत हद तक आप कितना ज़्यादा ऑक्सीजन ग्रहण कर सकते हैं उस पर निर्भर करता है। तो अत्यधिक ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता वी ओ टू मैक्स आपका कैसा है, capacity of take in high oxygen, अत्यधिक ऑक्सीजन ग्रहण करने की क्षमता को हम वी ओ टू मैक्स भी कहते हैं, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, खो खो में डाइविंग के समय बेहतरीन टाइमिंग और गति के साथ क्या आवश्यकता होती है? Diving in kho kho require excellent timing and speed along with. तो दोस्तों डाइविंग के समय उसमें बेहतरीन एक्यूरेसी, अचूकता, एजिलिटी होना चाहिए, ठीक है। एक अचूकता यानी एक्यूरेसी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, किस रोग को लॉक जॉ भी कहा जाता है? Which disease is also called lock jaw. Lock jaw हम टिटनेस को कहते हैं, ठीक है, टिटनेस को हम लॉक जॉ धनुष टंकार भी कहते हैं, जो क्लास्ट्रीडियम टिटेनी नामक बैक्टीरिया से फैलता है और यह तंत्रिका तंत्र और पेशियों को प्रभावित करता है। इसके लक्षण होते हैं शरीर में झटका और बेहोशी। यहाँ पे जो रेबीज है, रेबीज जो है वो वायरस द्वारा फैलने वाला रोग है। रेबीज जो है, रेबीज दोस्तों जो स्तनधारी, संक्रमित स्तनधारियों के द्वारा दूसरे में फैलता है, दूसरे व्यक्ति में फैलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रेबीज जो, जिसको हम अलग रोग की, अलग रोग या हाइड्रोफोबिया भी कहते हैं, जो रैबडो वायरस के द्वारा फैलता है और इसमें रेबीज जो है तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। इसमें पानी से डर लगता है, ज्वर, सांस लेने में परेशानी आदि दिक्कत होती है। और यहाँ पे जो कुष्ठ रोग है, जिसे हम लेप्रोसी भी कहते हैं, कोढ़ कहते हैं, इसको हम हेंसेस डिजीज भी कहते हैं कुष्ठ रोग को। ये माइक्रो माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री के द्वारा बैक्टीरिया से फैलता है। और यह कुष्ठ रोग जिसे कोढ़ कहते हैं, लेप्रोसी कहते हैं, त्वचा तंत्रिका म्यूकस मेम्ब्रेन को प्रभावित करता है। इसमें गांठ बन जाता है, हाथ पैर की उंगलियों की ऊतकों का नष्ट होना होता है। खसरा यानी कि मीजल्स, ये वायरस द्वारा फैलने वाला रोग है। खसरा यानी कि मीजल्स जो है वो टोंगा वायरस से फैलता है। एंड क्वेश्चन नंबर बीस है, रेडियस अल्ना हड्डी कहाँ पे स्थित होती है? तो आप सबको पता है ये फोर आर्म में स्थित होती है, जो हमारे अंगूठे से लेकर कोहनी तक जाती है वो रेडियस हड्डी होती है, जो हमारी छोटी उंगली से लेकर कोहनी तक जाती है उसको अल्ना हड्डी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, सर्प के काटने के तुरंत बाद क्या करना चाहिए? तो दोस्तों what should be done immediately after snake bite bite. तो दोस्तों सर्प के काटने के तुरंत बाद हम कैप बैंडेज का प्रयोग करते हैं कि जहाँ पे काटा है उससे पहले उसको बहुत तेज मतलब कस के बांध देते हैं। उसके बाद जो जिससे को काटा है उसके बाद दूसरा, दूसरा ऑप्शन आता है चूसना, यानी कि उसको जहाँ पे कट सर्प ने काटा है उसको काट दीजिए ब्लेड से या किसी भी चीज़ से, और वहाँ से जितना भी रक्त हो पूरा निकाल दीजिए। क्वेश्चन नंबर बाईस है, स्केपुला अस्थि कहाँ स्थित होती है? Where is the scapula bone located? तो दोस्तों आप सबको पता है हमारे कंधे अपर बैक में स्थित होती है।
क्वेश्चन नंबर तेईस है, हिंज संधि स्थित होती है, हिंज ज्वाइंट इज। तो दोस्तों आप सबको पता है हिंज ज्वाइंट जो है एक तल यानी कि यूनिएक्सियल ज्वाइंट है, जो एक तल में गति होती है। जैसे दरवाज़ा एक तरफ खुलता है उसी तरह हिंज संधि भी एक तरफ ही गति होती है। इसको हम कब्जा संधि, कोर संधि भी कहते हैं। जैसे कि इसमें एग्जाम्पल है नी ज्वाइंट, एल्बो ज्वाइंट, उंगलियों का जोड़, जबड़ों का जोड़। तो हिंज संधि क्या है, एक प्रकार का सचल संधि है, यानी कि मूवेबल ज्वाइंट है, चल संधि के अंतर्गत आता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट होगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, सीखना किस पर निर्भर करता है? लर्निंग डिपेंड्स ऑन। दोस्तों सीखना, जैसे कि आप एक छोटे बच्चे को, दो साल के बच्चे को तो हम साइकिल चलाने चलाने के लिए हम कह नहीं सकते जब तक उसका शारीरिक, मानसिक, जैविक रूप से वो अच्छे से परिपक्व नहीं हो जाता, इसलिए मैच्योरिटी यानी कि परिपक्वता पर निर्भर करती है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, किस भारतीय को सर्वप्रथम विंबलडन पुरस्कार प्रदान किया गया? Who are the first Indian to be awarded the Wimbledon award? दोस्तों रामानाथन कृष्णन को सर्वप्रथम विंबलडन पुरस्कार प्रदान किया गया। दोस्तों यह पुरस्कार सबसे पहले रामनाथन कृष्णन को प्रदान किया गया, याद रखिएगा। ए, आ, इस क्वेश्चन में अगर डाउट होगा दोस्तों तो जरूर इसमें कमेंट कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, निम्न में से किस स्थान पर प्राचीन ग्लेडिएटर मुकाबला आयोजित होता था? तो आप सबको पता है ये रोम में होता था। रोम में प्राचीन ग्लेडिएटर ग्लेडिएटर मुकाबला होता था, सैनिकों का प्रशिक्षण वहाँ पे होता था। यहाँ पे ग्लेडिएटर मुकाबला प्राचीन रोमन साम्राज्य में मनोरंजन के लिए किया जाता था। किए जाने वाले सशस्त्र लड़कों की एक स्पर्धा थी जिसका आयोजन रोम में किया जाता था। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, एंथ्रोपोमेट्रिक मापन में अत्यधिक सही और विश्वसनीय बनाने के लिए कम से कम कितनी बार मापन आवश्यक है? How many minimum number of times is it important to measure anthropometric measurement to make them highly accurate and reliable. दोस्तों एंथ्रोपोमेट्रिक जो मानवमिति भी कहा जाता है इसको, इसमें ऊंचाई, वजन, छाती और सिर की परिधि आदि के आधार पर व्यक्ति का मूल्यांकन किया जाता है। इसे अत्यधिक सही और विश्वसनीय बनाने के लिए कम से कम दो बार मापन महत्वपूर्ण होता है।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, शारीरिक शिक्षा में व्यक्तित्व का विकास किसके तहत होता है? Personality development is in physical education takes place under which of the following. दोस्तों, शारीरिक शिक्षा में व्यक्तित्व का विकास सत्यम शिवम सुंदरम यानी कि आदर्शवाद की विचारधारा, आइडियोलिज्म की विचारधारा पर होता है। आइडियोलिज्म आदर्शवाद के जो जन्मदाता है आपके प्लेटो हैं, क्योंकि आदर्शवाद में इसमें व्यक्ति के नैतिक और आध्यात्मिक मूल्यों का विकास होता है। तो आदर्शवाद आइडियोलिज्म के जन्मदाता प्लेटो हैं। व्यक्तिवाद यथार्थवाद यथार्थवाद के जन्मदाता रियलिज्म के हैं अरस्तु, और प्रकृतिवाद नेचुरलिज्म के प्रवर्तक हैं रूसो, और प्रयोगवाद व्यवहारवाद प्राग्मेटिज्म के प्रवर्तक हैं जॉन डीवी। क्वेश्चन नंबर उनतीस है कि शरीर में विटामिन और मिनरल्स का मुख्य कार्य है। What is the main function of vitamin and minerals in the body. तो दोस्तों, शरीर में विटामिन और मिनरल्स क्या करते हैं, जैसे कि आप जानते हैं कार्य के आधार पर जो पोषक तत्व है उसको तीन भागों में बांटा गया है। जैसे कि शरीर का ऊर्जा देने वाले कार्बोहाइड्रेट एंड वसा, शरीर को निर्माण करने वाले टूट फूट का मरम्मत करने वाले प्रोटीन, और शरीर की रक्षा करने वाले रोगों से रक्षा करने वाले इम्यूनिटी देने वाले वो होते हैं आपके विटामिन एंड मिनरल्स। तो इसका कार्य होता है साधारण वृद्धि विकास और उपापचय को प्राप्त करना। जो भी कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन वसा होती है उसको मेटाबॉलिज्म में कार्य अच्छा सहयोग करता है मिनरल्स और विटामिन से। तो यहाँ पे आपका साधारण वृद्धि विकास और उपापचय को प्राप्त करना, ठीक है, achieving normal growth development and metabolism. Question number तीस है, पाठशाला में शारीरिक शिक्षा के कार्यक्रमों को ख्याति प्रदान करने वाला मुख्य उपागम है। What is the main approach that promotes promotes physical education programme in school. तो पाठशाला में शारीरिक शिक्षा के कार्यक्रमों को ख्याति प्रदान करने वाला मुख्य कारक क्या है दोस्तों? तो अंतः पाठशाला क्रीड़ा स्पर्धाएं यानी इंटर स्कूल स्पोर्ट कंपटीशन, यानी स्कूल के अंदर जो भी स्पोर्ट्स कंपटीशन होता है वो जो है शारीरिक शिक्षा के कार्यक्रमों को ख्याति प्रदान करने में के क्या है मुख्य उपागम है। शारीरिक शिक्षा शिक्षा का एक महत्वपूर्ण अंग है जिसमें छात्रों के शारीरिक मानसिक स्वास्थ्य का विकास करने में मनोरंजनात्मक रुचियों और कौशलों को बढ़ावा दिया जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर इकतीस है कि इसमें से किस संस्था का प्रतिवर्ष अंतर विश्वविद्यालय प्रतियोगिता कराने का उत्तरदायित्व होता है? तो which are the following institute responsible for organising inter university competition every year. तो दोस्तों अखिल भारतीय विश्वविद्यालय संगठन का प्र, खेल प्रकोष्ठ इसको करवाता है।
क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, द्रोणाचार्य पुरस्कार किस वर्ष प्रारंभ किया गया? In which year was the Dronacharya award started? आप सबको पता है उन्नीस सौ पचासी में स्टार्ट हुआ, बट मैं बीच बीच में इसको भी रिपीट करवा दे रही हूँ तो आपके दिमाग से गोल ना हो कोई चीज़। तो द्रोणाचार्य अवार्ड जो है उन्नीस सौ पचासी में से शुरुआत हुआ, जो कोच यानी कि प्रशिक्षक को दिया जाता है। और राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जो है उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में शुरुआत किया गया। अर्जुन पुरस्कार उन्नीस सौ इकसठ में, लाइफ टाइम अचीवमेंट ध्यानचंद पुरस्कार उन्नीस दो हज़ार दो में, जिसमें से राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार में पच्चीस लाख धनराशि दिया जाता है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का अब नाम बदल करके मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है, जो खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला भारत में सर्वोच्च पुरस्कार है। अर्जुन पुरस्कार में और द्रोणाचार्य पुरस्कार में पंद्रह लाख धनराशि और ध्यानचंद पुरस्कार में दस लाख धनराशि दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, किस रोग से शरीर के अंग सूजकर मोटे हो जाते हैं? Which disease causes body parts to swell and thickening? दोस्तों यहाँ पे किस रोग से शरीर के अंग सूजकर मोटे हो जाते हैं, तो वो होता है रोग आपका, डिजीज आपका फाइलेरिया। फाइलेरिया फाइलेरिया रोग का कारण जो है बाउचेरिया बैक्रोप्टाई कृमि है, जो मनुष्य की लिम्फ ग्रंथियों यानी लसिका ग्रंथियों में पहुंच जाता है। इसके कारण शरीर के अंग सूजकर बहुत मोटे हो जाते हैं, विशेषकर पांव तथा लार ग्रंथियां। इसलिए इस रोग को हाथी पांव भी कहते हैं। इस रोग की शुरुआत के साथ तेज बुखार भी होता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, रक्त में यूरिया की वृद्धि किस अंग के विकार से होती है? Increase in urea in blood is causes by this disorder of which organ. तो रक्त में यूरिया की वृद्धि जो है किस अंग के विकार से होती है दोस्तों? तो किडनी यानी कि गुर्दे के विकास से होती है, क्योंकि रक्त को शुद्ध करने, छानने का काम करता है, फिल्टर करने का किडनी ही, जिसे मूत्र यानी यूरिया और रक्त को अलग करता है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार कब प्रारंभ किया गया? तो अभी जस्ट मैं बताई थी उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में, लेकिन अब इसका नाम बदल करके मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। दो हज़ार, इसको दो हज़ार इक्कीस में नाम बदला गया है नरेंद्र मोदी के द्वारा मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, जो सर्वोच्च खेल रत्न पुरस्कार भारत का है, जो चार वर्षों की अवधि में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए दिया जाता है। अब पच्चीस लाख धनराशि इसमें दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, खो खो में एक पारी की समय अवधि है, time duration of one innings in kho kho. तो दोस्तों जो खो खो होती है वह एक पारी में वन, दो इनिंग होती हैं, दोनों इनिंग में दो दो पारी होती है, तो वन, एक पारी में नौ मिनट का समय होता है। तो खो खो का जो टाइम होता है नौ तीन नौ, एक इनिंग हो गया, फिर आपका छः मिनट का आपका रेस्ट, फिर नौ तीन नौ, ठीक है, इस टाइप से होता है। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, लंबी दौड़ में प्रतिदिन एथलीट को कितनी कैलोरी मिलनी चाहिए? How many calories should an athlete get per day in a long race? तो दोस्तों लॉन्ग रेस में प्रतिदिन एथलीट को चाहिए पाँच हज़ार से पचपन सौ कैलोरी। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में सैंतीस M C Q questions. I hope कि आपको सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आए होंगे। जिसमें भी कुछ डाउट होगा कमेंट में ज़रूर बताइए, हम सब मिलकर उसको सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों ये इसी तरह आप देखते रहिए और अन्य लोगों तक भी वीडियो शेयर कीजिए जिससे सभी तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।